नमस्कार दोस्तों, मैं kissabaaz walla लेकर आया हूँ विश्वविख्यात लेखकों की कहानियों का गुच्छा। दोस्तों, अगर हमारी कहानी आपको पसंद आए तो इसे लाइक, Subscribe और share जरूर करें। तो आइए बिना देर किए शुरू करते हैं आज की कहानी।
कहानी का शीर्षक है क़ैदी। इसे लिखा है ओ हेनरी ने। जीवन के सुख दुख का प्रतिबिंब मनुष्य के मुखड़े पर सदैव तैरता रहता है, लेकिन उसे ढूंढ निकालने की दृष्टि केवल चित्रकार के पास होती है। वह भी एक चित्रकार था। भावना और वास्तविकता का एक अद्भुत सामंजस्य होता था उसके बनाए चित्रों में। एक बार उसके मन में आया कि ईसा मसीह का चित्र बनाया जाए। सोचते सोचते एक नया प्रसंग उभर आया। उसके मस्तिष्क में एक छोटे से ईसा को एक शैतान हंटर से मार रहा है, लेकिन न जाने क्यों ईसा का चित्र बन ही नहीं रहा था। चित्रकार की आंखों में ईसा की जो मूर्ति बनी थी उसका मानव रूप में दर्शन दुर्लभ ही था। बहुत खोजा, मगर वैसा तेजस्वी मुखड़ा उसे कहीं नहीं मिला। एक दिन उद्यान में टहलते समय उसकी दृष्टि अनाथालय के आठ वर्ष के बालक पर पड़ी। वह बहुत भोला था, ठीक ईसा की तरह, सुंदर और निष्पाप। उसने बालक को गोद में उठा लिया और शिक्षक से आदेश लेकर अपने स्टूडियो में ले आया। अपूर्व उत्साह से उसने कुछ ही मिनटों में चित्र बना डाला। चित्र पूरा कर वह बालक को अनाथालय पहुंचा आया। अब ईसा के साथ शैतान का चित्र बनाने की समस्या उठ खड़ी हुई। वह एक क्रूर चेहरे की खोज में निकल पड़ा। दिन की कौन कहे, महीनों बीत गए। शराब खानों, वेश्याओं के मोहल्ले, गुंडों के अड्डों की खाक छानी, मगर उसको शैतान कहीं न मिला। चौदह वर्ष पूर्व बनाया गया चित्र अभी तक अधूरा पड़ा हुआ था। अचानक एक दिन जेल से निकलते एक कैदी से उसकी भेंट हुई। सांवला रंग, बढ़े हुए केश, दाढ़ी और विकट हंसी। चित्रकार खुशी से उछल पड़ा। दो बोतल शराब के बदले कैदी को चित्र बन जाने तक रुकने के लिए राजी कर लिया। बड़ी लगन से उसने अपना अधूरा चित्र पूरा किया। ईसा को हंटर से मारने वाले शैतान का हूबहू उसने चित्र उतार लिया। महाशय, जरा मैं भी चित्र देखूं? कैदी बोला। चित्र देखते ही उसके माथे पर पसीने की बूंदें उभर आईं। वह हकलाते हुए बोला, क्षमा कीजिए, आपने मुझे अभी तक पहचाना नहीं। मैं ही आपका ईसा मसीह हूँ। चौदह वर्ष पूर्व आप मुझे अनाथालय से अपने स्टूडियो में लाए थे। मुझे देखकर ही आपने ईसा का चित्र बनाया था। सुनकर कलाकार हतप्रभ रह गया। धन्यवाद।